अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अखंड मंथन। आगे क्या होने वाला है वेब सीरीज में आज हम बात करेंगे प्रसिद्ध भविष्यवक्ता नैस्त्रेदमस के द्वारा की गई उन भविष्यवाणियों की जो अब तक सत्य सिद्ध हो भी चुकी हैं और उनमें से कुछ के अक्टूबर में सत्य होने की संभावना दिख रही है। नैस्त्रेदमस एक ऐसे भविष्यवक्ता रहे हैं जिनके बारे में आप सभी को बहुत सारी जानकारी होगी, लेकिन कुछ समय पर हमें इसे इसलिए इसकी पुनरावृत्ति करनी पड़ती है ताकि उनके द्वारा जो बातें कही गई हैं उसको समय के दर्पण में देखा जा सके। नैस्त्रेदमस ने जो भविष्यवाणियां की थीं और उसमें जो सबसे प्रमुख भविष्यवाणी थी वो अमेरिका में 9/11 का हमला था, जर्मनी में एडोल्फ हिटलर का उदय और इंदिरा गांधी और राजीव गांधी की हत्या, जलवायु परिवर्तन, ऐसी अनेक भविष्यवाणियां हैं जो कि नैस्त्रेदमस द्वारा की गई थी और वो सत्य सिद्ध हुई हैं। अब इसी में नैस्त्रेदमस ने यह भी कहा था कि तीसरा विश्व युद्ध जो है 2024 में कभी भी आरंभ हो सकता है और इसके लिए जो उन्होंने अवधि बताई थी वो 2025 से लेकर के 2030 के बीच की अवधि बताई थी और इसके पीछे उन्होंने एक गणना की थी और इस गणना का जो संबंध है वो प्रथम विश्व युद्ध को लेकर के है। तो इस गणना पे हम आज चर्चा करेंगे और जैसा कि आप देख रहे हैं कि ईरान और इजराइल के बीच जो है युद्ध अब आरंभ हो चुका है। अब ईरान ने जो कार्रवाई की है इजराइल के ऊपर, अब उसका पलटवार इजराइल कैसे करता है इसी पर निर्भर करेगा कि संसार में कितने देश सुरक्षित रहेंगे और कितने देश सुरक्षित नहीं रहेंगे, क्योंकि इजराइल जब भी पलटवार करेगा वो बहुत धुआंधार हमला करेगा और उसके हमले से बच पाना शायद ईरान के लिए बहुत मुश्किल होगा। अब दुनिया के लगभग हर देश इस युद्ध को टालने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन अब स्थितियां ऐसी हो गई हैं कि रक्षा विशेषज्ञ तक इस युद्ध के कभी भी भयानक होने की अटकलें लगा रहे हैं। युद्ध के माहौल के बीच फ्रांस के प्रसिद्ध भविष्यवक्ता और चिकित्सक नैस्त्रेदमस की भविष्यवाणी का भी वर्णन अब काफी हद तक किया जा रहा है। कई विश्लेषक इस युद्ध से तीसरे विश्व युद्ध के भयानक होने को लेकर के नैस्त्रेदमस की भविष्यवाणी को सच भी मान रहे हैं, क्योंकि उनकी भविष्यवाणी सदैव अचूक रही है। इसीलिए सिर्फ जानकार ही नहीं बल्कि पूरे दुनिया में एक तरह का भय व्याप्त हो गया है कि क्या तीसरा विश्व युद्ध सच में भयानक रूप लेने वाला है। इसे लेकर नैस्त्रेदमस ने क्या भविष्यवाणी की है ये अब हम आपको बताते हैं। वैसे आपको बता दें कि नैस्त्रेदमस सिर्फ भविष्यवक्ता ही नहीं बल्कि एक चिकित्सक और शिक्षक भी थे।
वो प्लेग जैसी महामारियों का इलाज भी करते थे और उनकी भविष्यवाणियां जो है कविताओं के रूप में की गई थीं, जिसमें उन्होंने भविष्य में घटने वाली घटनाओं का संकेत दिया था। नैस्त्रेदमस इन घटनाओं को अलंकार के रूप में लिखते थे, इसीलिए इनका बिल्कुल सटीक व्याख्यान थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। फिर भी कई विशेषज्ञों ने इस पर काफ़ी शोध कार्य किया और उसका अर्थ निकालने का जब प्रयास किया, जिसमें से कई अतीत में हो चुकी घटनाओं की भविष्यवाणियां भी उस, उसमें छिपी हुई थीं। सोलहवीं शताब्दी में लिखी गई नैस्त्रेदमस की किताब लेस प्रोफेटीज में नैस्त्रेदमस ने वर्ष 2024 को लेकर के कई भविष्यवाणियां की हैं। नैस्त्रेदमस को कयामत का पैगंबर भी माना जाता है। लेस प्रोफेसीज में नैस्त्रेदमस ने लिखा है कि 2024 में एक भयानक युद्ध की शुरुआत होगी। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार एक पैराग्राफ में नैस्त्रेदमस ने लिखा है कि दूसरे विश्व युद्ध के उन्यासी वर्ष बाद तीसरे विश्व युद्ध की शुरुआत होगी। दूसरे विश्व युद्ध का अंत 1945 में हुआ था और अब उन्यासी वर्ष बाद 2024 में तीसरे विश्व युद्ध की अटकलें लगाई जा रही हैं। इसी की शुरुआत 2024 के आखिरी महीने में होने वाले एक भीषण युद्ध से होगी, ऐसा भी कहा जा रहा है। नैस्त्रेदमस की भविष्यवाणियों पर शोध करने वाले जानकारों का कहना है कि जिस तरह से नैस्त्रेदमस ने लिखा है कि दूसरे विश्व युद्ध के उन्यासी वर्ष बाद तीसरे विश्व युद्ध की शुरुआत होगी और जो वर्तमान में मध्य पूर्व में ईरान इजराइल को लेकर जो परिस्थितियां बन गई हैं, उससे तो यही लग रहा है कि अब शायद ईरान इजराइल से तीसरे विश्व युद्ध के एक भयानक मोड़ पर, एक जनसंहारक मोड़ पर पहुंचने की आशंका है। नैस्त्रेदमस ने 2024 के लिए यह भी लिखा है कि लाल शत्रु डर से पीला पड़ जाएगा, जिससे पूरे महासागर में डर फैल जाएगा। कुछ लोगों का मानना है कि यह भविष्यवाणी चीन और ताइवान के बीच तनाव को लेकर के हुई है। वहीं कुछ विशेषज्ञ इसे लाल सागर में हूती विद्रोहियों के हमले से जोड़कर भी देख रहे हैं। ईरान और इजराइल के मध्य संभावित युद्ध को लेकर सोशल मीडिया पर काफी हलचल मची हुई है। नैस्त्रेदमस की भविष्यवाणी सामने आने के बाद से तो यूजर्स वर्ल्ड वॉर थ्री का ट्रेंड चला रहे हैं। कई यूजर्स का कहना है कि तीसरा विश्व युद्ध अगर होता है तो एक पक्ष नाटो, संयुक्त राज्य अमेरिका, इजराइल और यूनाइटेड किंगडम का होगा। वहीं दूसरा पक्ष जो है रूस, चीन, ईरान, यमन और उत्तर कोरिया के साथ खड़ा दिखाई देगा। तो इस तरह से नैस्त्रेदमस की आज इस भविष्यवाणी की चर्चा इसलिए करनी पड़ी क्योंकि एक जो विशेष पैराग्राफ उनकी कविताओं में मिलता है उसका संबंध तीसरे विश्व युद्ध से बहुत गहराई से जुड़ा हुआ है और इसी में उन्होंने दूसरे विश्व युद्ध के उन्यासी वर्ष बाद तीसरे विश्व युद्ध के आरंभ होने की बात कही थी और ये उन्यासी वर्ष जो है वो 2024 में पूरा हो चुका है। 1945 में दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हुआ था और अगर इसको आप जोड़ें 1945 से उन्यासी वर्ष के बाद तो ये जो समय आता है वो 2024 का आता है। तो बने रहे हमारे साथ, हम आपको बराबर अपडेट करते रहेंगे संसार और भारत के भविष्य पर भविष्यवाणियों के माध्यम से। धन्यवाद, नमस्कार।